किसी में भी नहीं है। देवियों को, पत्नियों को सती इसीलिए कहा जाता है। सती नारियों के छह गुण बताए हैं। सती नारियों के छह गुण भागवत में भी बताए हैं, शिव पुराण में भी बताए हैं, देवी भागवत में भी बताए हैं। पहला गुण है कार्येषु मंत्री, करणेषु दासी, भोजनेषु माता, शयनेषु रंभा, धर्मार्थ अनुकूला, पतिव्रता पत्नी व्रता नाम इति नामानि प्रसिद्धाः। षड्गुणम, ये षड्गुण है माताओं के, महिलाओं के, देवियों के। पहले गुण में माता मंत्री के समान दिखना चाहिए। आपको अपने परिवार का होम मिनिस्टर कहा गया है, कहा गया है ना? सारी महिलाएं, सारी माताएं अपने परिवार का होम मिनिस्टर है, मंत्री है। कार्येषु मंत्री, परिवार का कार्य करते समय उसका रूप मंत्री के समान दिखना चाहिए, उसकी बुद्धि मंत्री के समान चलनी चाहिए। और मंत्री के समान बुद्धि कब चलती है महिलाओं की? जब उसका दिमाग स्थिर रहता है, मन एकाग्र रहता है और शरीर स्वस्थ रहता है, तब माताओं का मन, मस्तिष्क, शरीर तीनों जब एकाग्र हो जाता है तो उसका दिमाग मंत्री के समान चलता है। सबसे पहला गुण। और अगर किसी माता का दिमाग नहीं चलता तो उसको चाहिए अपने पैरों के दोनों अंगूठों में रिंग पहने, थंब पहने, क्योंकि उस थंब के नीचे एक्यूप्रेशर वाले तीन पॉइंट है। वो तीन पॉइंट माताओं को बुद्धिजीवी बनाते हैं। एक मा-, माताओं का शरीर स्वस्थ रखता है और तीसरा मन को भी हमेशा एकाग्र रखता है। इसलिए हर स्त्री को अपने पैर के दोनों अंगूठों में थंब पहनना चाहिए, रिंग पहनना चाहिए। और ये रिंग अगर अधिक मास में पहने तो बड़ा पुण्य होता है। कल का ही दिन है शेष अधिक मास का, परसों से श्रावण लग जाएगा। इसलिए जिन्होंने नहीं बनवाए वो बनवाओ और कल ही पैरों में पहनो। मैं देखूंगी आप लोगों के पाँव। अब कितना आप आज्ञा का पालन करते हो अपने आप को स्वस्थ बनाने के लिए, अपने आप को निरोगी रखने के लिए, अपने आप को बुद्धिजीवी बनाने के लिए, ये बात भी कल सिद्ध हो जाएगी।
त्रिवेणी संगम हमारी कथा में चल रहा है। इस कथा में हमने एकादशी का आनंद लिया है, प्रदोष का आनंद लिया है और आज परम पवित्र शिवरात्रि, शिव की रात्रि और सोमवार, और कल पूरे देश को पावन बनाने वाला हमारा अपना भारत का दिन 15 अगस्त, जिस दिन हमारा देश स्वतंत्र हुआ था। ये त्रिवेणी संगम के घाट पर बैठ करके हम देवादिदेव विश्व आत्मा की कथा को श्रवण कर रहे हैं। जालंधर को मारने के लिए भगवान ने वृंदा का पतिव्रत भंग करने का विचार बनाया और भगवान विष्णु जालंधर का रूप लेकर के वृंदा के समक्ष जाते हैं और वृंदा के पतिव्रत को स्पर्श करके भंग करते हैं। कार्येषु मंत्री कर्णेषु दासी। जब आप घर का काम करो तो आपका रूप दासी की तरह दिखना चाहिए। चाहे आप कलेक्टर हो, आपकी कलेक्टरी घर के बाहर, घर में नहीं चलेगी। चाहे आप डॉक्टर हो, चाहे आप वकील हो, चाहे आप पंत प्रधान हो, चाहे आप मंत्री हो, लेकिन घर के काम करते समय हर महिला का रूप दासी की तरह दिखना चाहिए। कर्णेषु दासी, भोजनेषु माता। घर के परिवार के लोगों को जब आप भोजन कराओ तो आपका रूप माँ की तरह दिखना चाहिए, क्योंकि संसार में माँ ही एक ऐसी शक्ति है जो अपनी संतान के साथ निस्वार्थ प्रेम करती है। बोलिए माता पिता की। माँ ही एक ऐसी शक्ति है जो संसार में अपनी संतान के साथ निस्वार्थ भाव से प्रेम करती है। मेरे भगवान राम माँ की सेवा करते हैं, मेरे कृष्ण माँ की सेवा करते हैं, कार्तिक और गणपति माँ की सेवा करते हैं। हर देवी देवता अपनी माँ को वंदन करते हैं, क्योंकि माँ से बढ़कर इस दुनिया में दूसरा भगवान कोई नहीं है। माँ बाप से बढ़कर इस संसार में कोई प्रत्यक्ष देव धरती पर नहीं है। माँ की अगर अनुकंपा जाननी हो, आईचा प्रेम जर ओळखायचा असेल, आई काय आहे हे जर माहिती करायचं असेल, तर एक 5 किलोचा दगड पोटावर 9 सेकंड बांधून ठेवा। आपल्या आपल्या पोटावर 5 किलोचा दगड फक्त 9 सेकंड बांधून ठेवा, आपोआप तुम्हाला कळेल आई काय असते, माँ क्या होती है, अपने आप 10वें सेकंड में मालूम पड़ जाएगा। शास्त्र तो यहां तक कहता है कि अगर संतान ने अपने चमड़े के जूते चप्पल बना करके भी अगर माँ बाप को पहना दिए तो भी वो माँ बाप के ऋण से मुक्त नहीं हो सकता। इतनी बड़ी शक्ति और इतना बड़ा नाम माता पिता का संसार में है, वो कर्ज नहीं उतार सकता।